कि टोपिक चल रहा है हमारा संग्या का तो संग्या में मैंने आपको पहली क्लास में कुछ क्यूशन करा दिये हैं संग्या के पिरकार की होती है वो खरा दिये हैं और आज हम पढ़ने वाले हैं जो संग्या में आगे की क्लास में कि क्या क्यों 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 प्यूशन प्यूश जरूर बताए तो चली शुरूबात करते हैं आज के क्यूस्टन से आज का क्यूस्टन ने पहला पसू चर रहे हैं तो पसू जो है यहां पर रेखांकित पद क्या है तो यहां पर बताना है पसू क्या है देखें ब्यक्ति वाचक संग्या है जाती वाचक संग्या है या भाव की होती है संग्या जो होती है आपकी संग्या तो संग्या पांच पिरकार की होती है संग्या आपकी पांच पिरकार की होती है अब कौन-कौन सी होती है तो उसमें पहले पर आता है आपका ब्यक्ति-बाचक संग्या अब ब्यक्ति-बाचक संग्या में क्या क्या आता है अपका व्यक्ति वाचक संग्या में जो आता है किसी बस्तू ठीक है किसी बस्तू पदार्त किसी बस्तू पदार्त या व्यक्ति का बोध हो ठीक है काय का बोध हो आपका या आपके व्यक्ति का बोध हो तो बहाँ पर क्या होगा आपका व्यक्ति वाचक संग्या ठीक है लेकिन दूस सब्ध जिनसे किसी ब्यक्ति बस्तू या इस्तान की संपूर झाती का बौध हो, थीक है? यानि के कोई ब्यक्ति है कोई ब्यक्ति या कोई बस्तु है ठीक है कोई ब्यक्ति या बस्तु है उसके इस्तान पर ठीक है ब्यक्ति या बस्तु के इस्तान पर उसकी संपूर जाती का बोध हो ठीक है इस्तान पर किसके बोध हो संपूर जाती का बोध हो ठीक है संपूर जाती का बोध हो तो बहाँ पर क्या होगी आपकी जाती वाचक संगिया तीसरे नंबर पर आती है कि भाव वाचक संगिया अब भाव वाचक संगिया क्या होती है देखे तो भाव वाचक संगिया क्या होती है आपकी जिस पदार से किसी के गुण धर्म दसा ठीक है गुण धर्म दस अवस्ता ठीक है धर्म अवस्ता का बोध हो तो बहाँ पर क्या होती है अपकी भाव वाचक संग्या ठीक है बात करें द्रब्य वाचक की तो द्रब्य वाचक में क्या आती है यहां पर अगर बात की जाए द्रब्य वाचक संग्या की तो द्रब्य वाचक संग्या में क्या आत आपकी द्रब्य वाचक संगया पांसमे नंबर पर आती है आपकी वह आपकी समु वाचक संगया ठीक है समु वाचक संगया अब समु वाचक संगया क्या होती है जिससे किसी बस्तु या ब्यक्ति के समु का बोध हो ठीक है ब्यक्ति हो या बस्तु हो ब्यक्ति या बस्तु के स समु का बोध हो तो बहाँ पर क्या होगी आपकी ब्यक्ति बाचक संग्या होगी अब देखिए यहां पर बात करते हैं पसु तो पसु क्या है आपकी यहां पर अगर हम यहां पर पसु को देखें तो पसु क्या है हमारी पसु एक जाती होती है ठीक है पसु की जाती होती है इ कि यहां पर किया होजाएगा आँपको जाती वाचक संग्या नहीं करे तो यहां पता की जाटी वाचक संग्या हो जाएगी तो आंसर क्या हो जाएगा है 1 औसका बाप का संबन्द बाचक संग्या रूप होगा तो बाप का संबन्द बाचक संग्या रूप क्या होगा ठीक है बाप का संबन्द बाचक संग्या जो होता है वो होता है आपका बपोती ठीक है क्या होता है बपोती ठीक है क्या होता है बपोती तो आंसर क्या हो जाएगा इसका D answer हो जाएगा चलिए अगला question देखते हैं अगला question है निम्न में संग्या सब्द है तो इसमें संग्या सब्द बताना है देखे संग्या सब्द क्या होते हैं संग्या की परिभासा आपको पहले पता होना चाहिए संग्या की परिभासा होती क्या है तो संग्या कहते हैं किसी प्राणी किसी बस्तू प्राणी इस्तान भाव आदी के नामों को क्या कहते हैं तो किसे कहते हैं संग्या किसी बस्तू प्राणी इस्तान भाव आदी के नामों को हम क्या कहते हैं संग्या कहते हैं जैसे इसमें संग्या कितने प्रकार के होती है आपके मैंने अभी उपर कराया पांच प्रकार के होती है तो संग्या केतने पिरकार होते हैं पांच पिरकार के होते हैं अब इसमें क्या क्या आते हैं जैसे आपका ब्यक्ति बाचक संग्या में क्या आ जाएगा जैसे राम गंगा पतना आदी ब्यक्ति बाचक संग्या में आते हैं ठीक है तो यहाँ पर नाम जो है नाम इस्तान तो विस्तान नाम क्या है यहां पर तो यहां पर देखें गंगा तो गंगा क्या है यहां पर आपकी संग्या है ठीक है तो गंगा क्या हो जाएगी यहां पर संग्या हो जाएगी ठीक है तो गंगा यहां पर संग्या सब्ध है ठीक है यह कौन से संग्या आपकी व्यक्ति कहते हैं तो जिससे एक ही फिरकार की बस्तों या ब्यक्तियों का बोध होता है तो उन्हें क्या कहते हैं जाती बाचक में आपकी क्या क्या आती है जाती बाचक की अगर बात की जाए तो इसमें जैसे आपका मैं कहूं आपसे देश तो देश में सारे देशों का नाम आ जाएगा चाहे कोई सा भी हो आपका जैसे आपका परवत तो परवत में सारे परवत आ जाएंगे कोई सा भी हो आपका जैसे मैं कहूं लड़का, तो लड़का सारी जाती का लड़के जाती का बोध होगा यहाँ पर, जैसे मैं कहूं आपसे पठार, तो पठार में सारे पठारों के जाती का बोध होगा, मरुस्तल, तो इस तरीके से जातीयों का बोध होता है, उसे हम जाती बाचक संग्या कहते ह है ठीक है तो इस चीज को अपको ध्यान लखना है चलिकर क्या है सबसे प्यारी होती है रेखांकित सब्ध का संग्या भेद क्या है तो यहां पर बताना है स्वतनता है आपका वाचक संग्यान वाव आचक क्यों है क्योंकि जिसमें किसी का भाव फैदा होता हो ठीक है यानि कि बेसब्द किसी भाव गुण दसा का बोध कराते हैं तो बहाँ पर आपकी भाव आचक संग्या होती है ठीक है क्योंकि जैसे आपका जैसे अपका मिठास पराता हो गया चाहिए लिगारना हो गया यह योबन हो गया क्रोध हो गया तो यह सब आपके शंग्या हो सब्सक्षाइब हो अगर बात करें भावाचक संड्या कौन से हैं सभी ता यहां पर सभी को बताना है तो सब्सक्राइब भाव वाचक संग्या कौन सी है देखे अमीर गरीब समू तो यहाँ पर समू जो है यह आपका भाव वाचक संग्या नहीं है ठीक है यह बाव वाचक संग्या नहीं है यह क्या आपका यहाँ आपका भाव वाचक संग्या नहीं है क्योंकि देखे तो यह आपका समू वाचक सं तो यहां पर आगे देखते हैं रसीला कड़वाहत बुढपा उन्नती तो यहां पर सारे क्या है आपके यह भावाचक संग्या है यह क्या है यहाँ पर सारी आपकी भाव वाचक संग्या है ठीक है आगे तो यहाँ पर सब आपकी भाव वाचक संग्या है ठीक है तो आंसर क्या हो जागा इसका सी आंसर हो जाएगा चलिए अगला क्यूशन देखते हैं देखे यहाँ पर सूर्य आपका भाव वाचक संग्या है ठीक है चलिए अगला क्यूशन देखते हैं जाती वाचक संग्या सब्द है तो इसमें जाती वाचक संग्या सब्द बताना है जाती वाचक संग्या सब्द कौन सा है तो यहां पर अगर बात करें जाती वाचक संग्या सब्द कौन सा देख जाती वाचक संग्या सब्द वे होते हैं जो संपूर जाती का बोध कराते हैं यानि कि जो संपूर जाती का क्या कराते हैं बोध कराते हैं संपूर जाती का क्या कराते हैं बोध कराते हैं तो जाती वाचक संग्या होते हैं ठीक है जैसे मैं कहूं आपका मनुस्या होगा तो मनुस्या पूरी संपूर जाती का नदी तो नदी सारी नदियों का बहुत कराती है ठीक है तो ये जितने भी है आपके अब दीके भैस होता है तो भैस में बहुत सारी नसले होती है ठीक है जैसे बकील होता है तो बकील में आपके मेल फिमेल सभी हो सकते है ठीक है नगर होता है नगर डाक्टर ये सब क्या है आ जान लखना है जो किसी संपूर जाती का बोध कराता हो वहां पर आपकी जाती वाचक संग्या होगी तो यहां पर आपका ओप्सन क्या हो जाएगा वकील यहां पर जाती वाचक संग्या है ठीक है तो आंसर इसका डी हो जाएगा अगला क्युस्सन है निमलिकित विकल्पों में से किस विकल्प में सभी सब्द व्यक्तिवाचक संग्या हैं ठीक है तो यहाँ पर बताना हमें जो सभी है वो व्यक्तिवाचक संग्या हैं ब्यक्ति बाचक संग्या कहते किसे हैं, जो बहा संग्या जो किसी ब्यक्ति या बस्तु इस्तान का बोध कराती है, ठीक है, किसी बस्तु ब्यक्ति इस्तान का बोध कराती है, बस्तु ब्यक्ति या इस्तान का बोध कराती है, बस्तु ब्यक्ति या इस्तान का बोध कराती है, आपकी ब्यक्ति वाचक संग्या होती है जैसे यहां पर अगर अगर हम देखते हैं राम तो राम यहां पर आपका ब्यक्ति वाचक संग्या है ठीक है राम चरित मानस यहां पर ब्यक्ति वाचक संग्या है गंगा भी यहां पर आपका ब्यक्ति वाचक संग्या है ठीक है तो य है यहां पर जितने भी हैं यहां पर यह क्या हो गई ठीक है तो आंसर क्या हो जाइगा टीक जो दो इसमें आपका कोई वे इस्तान में या guideline क्या है चाहें नाम हो व्यक्ति यहासे करिंग को फूकर तो मोहन इस्तान कैदू में आपका पटना हो गया, पटना हो गया, तो ये सब काय में आते हैं, आपके सब व्यक्ति वाचक संग्या में आते हैं, चलिए अगले क्यूशन देखते हैं, राज्येपाल में कौन सा संग्या है, तो राज्येपाल में कौन सा संग्या है, देखें, राज्य ने होगई यहाँ पर राज जाती वा Leonardoband का शक्तानि में यहाँ न संग्तों से यहाँ बात कुर हैए उसके संबंदित हो सकते हैं ऐसे संबंदित हो सकते हैं आपके ब्यवशाय से संबंदित हो सकते हैं यहाँ पर आपके ठीक है ब्यवशाय संबंदित हो सकते हैं पदों से संबंदित हो सकते हैं तो वहाँ पर क्या होगी आपकी जाती बाचक संग्या होगी ठीक है जैसे इसमें आपका आगया बेहन आगया तो बेहन भी आपकी जाती बाचक संग्या में आता है चोर भी आपका जाती वाचक संग्या में ही आते हैं तो राज्य पाल यहां पर क्या आपका जाती वाचक संग्या है ठीक है चलिए अगला क्योशन देखते हैं निमलिकित में से कौन सी भाव वाचक संग्या है तो इन में से कौन सी भाव वाचक संग्या है जो सब्द किसी अब यहां पर एक ची नोट कर लें आप ठीक है भाव वाचक संग्या तो यहां पर बात करूं भाव वाचक संग्या तो भाव वाचक संग्या से किसी भाव ठीक है किसी भाव गुण दसा आदी का क्या होता है बोध होता है ठीक है गुण भाव दसा आदी का ब होता है यहां पर जैसे कहूं मैं आपकी जैसे मित्रता हो गया यहां पर क्या है आपका मित्रता तो मित्रता मैं भाव मित्रता का जैसे मैं कौने पवित्रता ठीक है पवित्रता या कहूं मैं आपसे बुढ़ापा बुढ़ापा या मैं कहूं घवराहट ठीक है घवराहट तो यह सब क्या होगे आपकी भाव वाचक है ठीक है गवरार्ट का भाव होगा उसमें ठीक है जixonate मित्रता के आपका वाव वाचक संग्या है ठीक है तो इस चीज़ को आपको ध्यान लखना है देखे यहाँ पर अगर भारत की बात करो तो भारत क्या यहाँ पर आपका ब्यक्तिवाचक संग्या है ठीक है यह क्या आपका ब्यक्तिवाचक संग्या है लड़का अगर लड़के की बात की जाए तो लड़का आपका जाती वाचक संग्या है ठीक है लड़का क्या आपका जाती वाचक संग्या है ठीक है तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है जिसकी भी पूछता है तो उसका हमें आंसर अराम से ते देना है ठीक है तो यहाँ पर आपका यह आपका भाववाचक संग्या हो जाया गा, मित्रता चलिए अगला क्वशन देखते हैं अगला क्वशन है गरीबों की साहता करो गरीब सब्द क्या है तो गरीबों की साहता करो गरीब सब्द戰 कि बॉत नुव动 इसी भी जाती का संपूर जाती का बोध होता है यहां पर गरीब समुदायका क्या हुआ है बोध हुआ ठीक है तो गरीब समुदायका यहां पर बोध हुआ ठीक है तो यहां पर किसका बोध हुआ है गरीब समुदायका तो यहां पर जाती वाचक संग्या हो गई अब जाती व अमीर हो गए, ब्यापारी हो गए, ब्यापारी हो गए, जैसे आपके अधिकारी हो गए, ठीक है, अधिकारी, तो यह सब काय में आते हैं, आपके जाती वाचक संग्या में आते हैं, चलिए अगला क्योशन देखते हैं, बुड़ापा एक पिरकार का अभी साफ है, तो रेखा चतेओं तो मैंने बताया था मितरता सत्रों यानि कि मितरता सब इस तरीके से इतनी भी होते हैं तो सारी में था प्षस्षयित को बाव वाचिक नोट लेना है जिसमें किसीका वह उत्पन होता है तो वहां पर संग्या होती है को चलिए अगला क्यूश्चन देखते हैं लड़का दोरता है इस बाक्यों में लड़का किस संग्या का उढारन है तो लड़के की बात की जाए तो मैंने अभी बताया तो लड़का यहाँ पर आपका जाती वाचक संग्या का उढारन है जैसे आपका लड़का हो गया, यहाँ पर जानवर हो गया, आपका जानवर हो गया, पसु हो गया या आपका पक्ची यह सारी पक्ची जाती गारे पसु सा wastewater करने तो इस तरह के दो एक जपनी जाती गार्व भर आते हैं बहां पर जाती बात्यास संग्या होती थी Cage छली अगला क्योंचन देखते है लकड़ी कौनसा संग्या का भेद है लकड़ी, लकड़ी की यहां पर अगर बात की जाए तो लकड़ी क्या है, लकड़ी ज़िस सब्द संग्या जे किसी यहां पर एक चीज आपको ध्यान लखना है जिफ सब्द संग्या से किसी धातू, ठीक है, किसी चीज का धातू हो, या आपका द्रब्य हो, या आपका सामग्री हो, ठीक है, क्या हो आपकी सामग्री हो, या पदार्त का बोध हो, ठीक है, काय का बोध हो, पदार्त का बोध हो, तो बहां पर जो होती है, बहां आपकी द्र द्रब्य वाचक संग्या होती है ठीक है तो यहाँ पर उसे हम क्या कहते हैं द्रब्य वाचक संग्या कहते हैं तो यहाँ पर आपकी क्या क्या हो सकती है इसमें आपकी सोना भी हो सकता है ठीक है लोहा भी हो सकता है और आपका चांदी भी हो सकती है और आपकी लकडी भी हो सकत है पानी भी हो सकता है तो यहां पर आते हैं आपके द्रभ्य वाचाख संग्या में आते हैं तो लकडि यहां पर क्या आपकी कोन सा सब्द जाती वाचक संग्या नहीं है तो यहां पर जाती वाचक संग्या कौन सा नहीं है देखे यहां पर अगर बात करें तो जाती वाचक की बात की जाए तो जाती वाचक होते क्या देखे वो सब्द होते है जो किसी पूरी जाती का बोध कराते है ठीक है तो यहां पर अग पर जवान की तो पूरी जाती का बहुत गराने जवान बालक मनुस्य यह क्या आपके जाती वाचक है बालक मनुस्य भी लेकिन सुन्दर यहां पर आपकी जाती वाचक संग्या नहीं है सुन्दर क्या आपका यहां पर विसेशन है ठीक है यह क्या आपका यहां पर विसेशन ह सुन्दर तो यहां पर जाती बाचक संग्या कौन सा नहीं है आपका सुन्दर जाती बाचक संग्या नहीं है ठीक है क्योंकि यह किसी बस्तू या देखे सुन्दर सब्द जो है किसी ब्यक्ति या बस्तू की विसेशता बताता है ठीक है तो यहां पर सुन्दर क्या आपका वि दूसरी क्लास ती इसमें दोनों को जो मेंन में टोपिक ते वो करा दिये हैं ठीक है जिस तरह के क्यूशन पूछे जाते हैं उसमें अधिकतर मैं सारा इसमें कवर करा दिया है अगर आप चैनल पर अभी भी नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले वेडियों अच्छी लग अच्छाउ में हो सब्सक्राइब कर दो संस्सक्राइब ऑूछे जगको फो हुग है जाते हैं अबना दिया है pubisता है जाते हैं अबना रिए तो cared